दोस्तों, bajaj housing finance limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज भी गिरावट देखने को मिल रही है, जबकि दूसरी तरफ बाजार में तूफानी तेजी है। तो बाजार में शानदार तेजी के बावजूद स्टॉक क्यों नहीं बढ़ पा रहा है, क्यों स्टॉक लगातार नीचे जा रहा है, इसके पीछे की वजह को समझने की कोशिश करेंगे और इस सेक्टर को आने वाले समय क्या बेनिफिट मिल सकता है सरकार की पॉलिसी की वजह से, उसको भी समझेंगे। क्योंकि इंडिया के अंदर एनबीएफसी जो हाउसिंग फाइनेंस प्रोवाइड करती है उसमें ये सबसे बड़ी एनबीएफसी है। ऐसे में क्या आने वाले समय में आपको इसकी बिजनेस की संभावनाओं को देखते हुए आगे प्राइस बढ़ने की संभावना दिख रही है, उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे बड़ी बात है कि कंपनी ने इस बार रिजल्ट काफ़ी बेहतर दिया है और इस रिजल्ट के बाद हम अपेक्षा कर रहे हैं कि आने वाला समय काफ़ी शानदार हो सकता है। ऐसे में क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इस गिरावट का फ़ायदा उठाना चाहिए? लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी समय डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो 80,298 के स्तर पर जहाँ पे 895 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी है, यानी 900 पॉइंट ऊपर है बीएसई सेंसेक्स, यानी 1.13% की शानदार तेजी है। तो काफ़ी दिनों के बाद बाजार में आज तेजी लौट के आए। सुबह सुबह शुरुआत ही देखें तो पॉजिटिव, उसके बाद में माहौल एक तरफा पॉजिटिव बना, काफ़ी बेहतर किया है। यहाँ तक कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में भी काफ़ी अच्छी तेजी है। इस समय 23,944 के स्तर पर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस, जहाँ पे 211 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी है, यानी 0.89% अपर है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस। तो फाइनेंशियल सेक्टर भी अच्छा है, लेकिन देख सकते हो कि सेंसेक्स के मुकाबले थोड़ा कम है। आज बैंकिंग सेक्टर काफ़ी बेहतर कर रहा है। अब bajaj housing finance की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 132 पर, क्लोजिंग फ्राइडे की 131 के आसपास थी। इंट्राडे में 133 का हाई भी बना, लेकिन जो लो है वो 130 का है। और सबसे बड़ी चिंताजनक बात है कि इस समय अपने लो के आसपास है, यानी 130 के आसपास स्टॉक ट्रेड करा है 0.27% की गिरावट के साथ। तो बाजार में तूफानी तेजी है और इस समय स्टॉक अपने निचले लेवल पर है और इससे लग रहा है कि बाजार में दबाव बना हुआ है। तो इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है ब्रोकरेज हाउस, जो इसको लेकर लगातार सेल के रेटिंग देते हैं, जिसका नतीजा है कि इस समय रिटेल इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा इससे मायूस हो चुके हैं और जिसको शेयर अलॉट हुए वो भी यहाँ पे रखने को तैयार नहीं है। अब आप देखो कि एम्बिट ने इसका 85 का टारगेट दे दिया है। उन्होंने यहाँ पे देख सकते हैं कि 140 के आसपास जब शेयर थे तब उनचालीस प्रतिशत की गिरावट की आगाही की थी और आप देख सकते हो उनके हिसाब से स्टॉक 100 से भी नीचे चला जाएगा। और उनका कहना है कि ये स्टॉक बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है और बुक वैल्यू के हिसाब से आने वाले समय यह 104% प्रीमियम पे और इसीलिए इसमें गिरावट होगी और इसका असर देखने को मिला। दूसरी तरफ एचएसबीसी ने भी 110 की टारगेट के साथ सेल की रेटिंग दी है और उनका कहना है कि कंपनी का लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्ट अच्छा है, लेकिन शॉर्ट टर्म में स्टॉक नीचे आता हुआ दिखाई देगा।
दूसरी तरफ इंडिपेंडेंट एनालिस्ट अमरीश बलिंगा का भी कहना है कि इस समय जो वैल्यूएशन है वो हाई है और प्राइस इससे मैच नहीं कर रहा है, इसमें कुछ गिरावट की संभावना बन रही है। निकट भविष्य में ये स्टॉक 100 से लेकर 110 के आसपास खरीदारी के लिए बिल्कुल सही बन रहा है, यानी उनके हिसाब से स्टॉक 110 तक जाता है तो फिर खरीदारी की जा सकती है। तो सभी मार्केट एक्सपर्ट यही ज़्यादा करके कह रहे हैं कि स्टॉक और नीचे आ सकता है और इसी वजह से स्टॉक में आप देखो कि गिरावट हो रही है। वैसे मार्केट एक्सपर्ट ये भी कह रहे हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के लिए अच्छा है, जितना नीचे मिले खरीदारी करे और इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर ले। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो मेहता इक्विटीज़ के प्रशांत तापसे का भी कहना है कि कंपनी फंडामेंटली मजबूत है और एक बड़े मजबूत बजाज ग्रुप का इसको बैक है, तो ऐसे में आने वाले समय ये एक वेल्थ क्रिएटर साबित होगा लॉन्ग टर्म के लिए। इसको आपको तीन से चार साल के लिए होल्ड करना होगा, तभी आपको शानदार रिटर्न दे सकता है। तो ओवरऑल जितने मार्केट एक्सपर्ट है वो इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के लिए कह रहे हैं और इसी वजह से अगर आप देखें तो शेयर की प्राइस इस समय दबाव में दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे हाउसिंग फाइनेंस इंडस्ट्रीज़ की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है, पिछले कुछ सालों में काफ़ी शानदार तरीके से वृद्धि हुई है। यहाँ पे देखिए इंडिया की जो हाउसिंग फाइनेंस मार्केट है उसमें थर्टीन परसेंट की सी ए जी आर देखने को मिली है लास्ट फाइव ईयर में, और जो इस समय थ्री हंड्रेड बिलियन डॉलर तक पहुँच चुकी है। और देख सकते हो कि आने वाले पाँच साल में ये twenty two point five C A G R से बढ़ेगी। तो क्लियरली देख सकते हो कि इस हाउसिंग फाइनेंस इंडस्ट्रीज़ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है और इस सेक्टर की ये सबसे बड़ी और लीडर कंपनी है, तो इसको फ़ायदा तो होगा ही आने वाले समय में। अब सरकार की तरफ से भी बहुत सारी नई योजनाएं शुरू की गई है हाउसिंग फाइनेंस में, स्पेशली अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए, जिसमें प्रधानमंत्री आवास योजना लाई गई है, जिससे गरीब तबके के घर जिनके पास मकान नहीं है वो मकान ले सकते हैं। और ऐसे जो इस कैटेगरी के जो मकान बनाने का काम कंपनी ऑलरेडी उसके ऊपर फाइनेंस प्रोवाइड करती है bajaj housing finance, और इसीलिए इसका फ़ायदा हो सकता है। गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे कुछ स्कीमें लाई गई है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत देखें तो इस बार जो बजट है उसमें thirty thousand one hundred seventy crore के आसपास रखा गया, यानी पिछले साल के मुकाबले twenty point one nine percent increase किया गया है, जिससे और ज़्यादा मकान बनेंगे, डिमांड और बढ़ेगी और लोन सेगमेंट के लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, स्पेशल अफोर्डिंग हाउसिंग के लिए। सबसे बड़ी बात है कि इस कैटेगरी में जो देखें तो आप जो लोअर इनकम लोग हैं उनके लिए इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम की जाती है, जिसमें 3.6 से लेकर 5 परसेंट तक की सब्सिडी प्रदान की जाती है सरकार की तरफ से, ताकि उनको कम ब्याज पे लोन ले पाए वो। तो ये देखो कि क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम लागू की गई है सरकार की तरफ से, जिसमें सस्ते लोन प्रोवाइड किए जाते हैं लोगों को और इसमें जो सरकार की तरफ से उसमें राहत दी जाती है। इस वजह से इस कैटेगरी में आने वाले समय भी और मकान की डिमांड बढ़ेगी। इसके अलावा सरकार की तरफ से टैक्स इंसेंटिव्स दिया जाता है, यानी आप देखें तो अगर कोई मकान खरीदता है तो उसको टैक्स में राहत मिलती है, वो जो आप देखें जो ब्याज भरता है उस पर भी उसको राहत दी जाती है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं जो मकान खरीदने की तरफ प्रेरित होते हैं, जो रेंट पे रह रहे हैं वो मकान खरीदने की कोशिश करते हैं। तो इससे इस सेक्टर को बूस्ट मिला और आने वाले इसमें और तेज़ी से बढ़ेगा। तो ऐसे में bajaj housing finance को डेफिनेटली फ़ायदा होगा। तो ये जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर उनके लिए कोई चिंता की बात नहीं। इस समय ये स्टॉक नीचे आया तो उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है जो इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं। एक अच्छी कंपनी कम कम प्राइस में इस समय स्टॉक मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। फंडामेंटल इसके काफ़ी अच्छे हैं। आप देख सकते हो कि market cap one lakh nine thousand ninety nine crore के आसपास है, जो इसको इंडिया की सबसे बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की एनबीएफसी बनाता है। करंट प्राइस इसकी वन हंड्रेड थर्टी वन के आसपास है, लो इसका एक सौ अट्ठाईस का है और हाई वन हंड्रेड एटी एट का है। फिलहाल स्टॉक अपने लो प्राइस के आसपास है और यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है। स्टॉक का P sixty two point nine zero, वो यही इसके लिए चिंताजनक बात है क्योंकि इसकी पेयर कंपनियों की तुलना में इसका पी रेशियो ज़्यादा है और इसी को दिखा दिखा के डराया जा रहा है रिटेल इन्वेस्टर को। बुक वैल्यू इसकी twenty two point six zero की है, तो देख सकते हो कि अपने बुक वैल्यू के हिसाब से कोई ज़्यादा इतना ऊपर प्राइस नहीं है। और यहाँ पे आर ओ सी इसका nine point four two percent है और आर ओ ई इसका फिफ्टीन पॉइंट टू परसेंट का है। तो आर ओ सी और आर ओ ई भी अच्छे हैं। फेस वैल्यू इसकी टेन रुपीज़ की है। सबसे जो बड़ा प्लस पॉइंट इसका वो है इसका फाइनेंशियल रिजल्ट। रिजल्ट लगातार बेहतर हो रहे हैं। वो आप देख सकते हो कि सितंबर 2023 में जहाँ रिवेन्यू 1911 करोड़ के आसपास था, वो इस साल 2410 करोड़ तक पहुंच गया है और पिछले क्वार्टर में ये 2209 करोड़ के आसपास था। नहीं, रिवेन्यू ज़बरदस्त बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें या ईयर ऑन बेसिस पर देख लेते हो। फाइनेंसिंग प्रॉफिट में भी ज़बरदस्त वृद्धि हुई है। आप देखो सितंबर 2023 में यानी पिछले साल 585 करोड़ के आसपास इसका फाइनेंसिंग प्रॉफिट था, वो इस बार 718 करोड़ तक पहुंच गया है और पिछले क्वार्टर में ये 640 करोड़ के आसपास था। तो फाइनेंसिंग प्रॉफिट बिल्कुल बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले। तो इसके अलावा इसका नेट प्रॉफिट भी बढ़ा है। देख लो कि सितंबर 2023 में पिछले साल 451 करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट था, जो इस बार बढ़ के 546 करोड़ तक पहुंच गए, जबकि पिछले क्वार्टर में ये 483 करोड़ के आसपास था। तो प्रॉफिट भी बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले। तो, तो ये क्लियरली सिग्नल बहुत ज़्यादा इस समय बुलिश है और आने वाले समय उम्मीद कर रहे हैं कि बेहतर होगा और इसीलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि गिरावट का फ़ायदा उठाए। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.